Hello friends, I heartily welcome you on my YouTube channel Medical Depth the Knowledge Adda. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम Heart attack या Acute Myocardial Infarction के अंदर कराया जाने वाला एक बहुत ही आसान सा टेस्ट ckmb test के बारे में बात करेंगे। हम यह जानेंगे कि यह टेस्ट कब कराया जाता है और इसकी नॉर्मल वैल्यू क्या होती है और इसके बढ़ जाने पर कैसे कैसे सिम्टम्स हमारे शरीर के अंदर पाए जाते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, CKMB का पूरा नाम Cratine Kinase मायोकार्डियल बैंड होता है। यह एक तरह का CK या CPK का आइसोएंजाइम होता है, जिनका पूरा नाम Cratine Kinase और क्रिएटिन फास्फोकाइनेज होता है। दोस्तों, CK, CPK या CKMB एक तरह के एंजाइम होते हैं जो कि हमारी मसल्स के अंदर पाए जाते हैं। यह हमारी Cardiac Muscles, स्केलेटल मसल्स और ब्रेन के अंदर भी पाए जाते हैं, लेकिन CKMB ज़्यादातर हमारी Cardiac Muscles के अंदर पाया जाता है। इसलिए अगर कोई भी हार्ट से रिलेटेड कंडीशंस आती हैं, किसी भी तरह का डैमेज होता है और उसकी वजह से कोई भी कंडीशन डेवलप होती है, तो हमारे ब्लड के अंदर CKMB की वैल्यू उसकी नॉर्मल वैल्यू से बढ़ जाती है, जो कि 5 से 25 इंटरनेशनल यूनिट पर लीटर होती है। और हमारे शरीर के ब्लड के अंदर इसकी वैल्यू नॉर्मल वैल्यू से ज़्यादा होना इस बात का संकेत देता है कि हमारे हार्ट के अंदर किसी न किसी तरह की दिक्कत आ चुकी है, उसमें Acute Myocardial Infarction की कंडीशन डेवलप हो चुकी है या इनिशियल स्टेज का Heart attack भी हो सकता है। इन सभी के अलावा भी कई अन्य कंडीशन हो सकती हैं जिसमें हम इस टेस्ट को परफॉर्म कर सकते हैं। अगर कोई व्यक्ति कई तरह के सिम्टम्स लेकर आता है, जैसे कि अगर उसे सांस लेने में दिक्कत आती हो, उसके जबड़ों में दर्द रहता हो, उसके सीने में तकलीफ़ रहती हो या साथ ही उसके बाएं हाथ में बहुत ही ज़्यादा दर्द रहता हो, तो इन कंडीशंस में भी हम इस ckmb test को करा सकते हैं। दोस्तों, सिर्फ इसी ckmb test के भरोसे हम यह डायग्नोस नहीं कर सकते कि किसी व्यक्ति को Acute Myocardial Infarction है या नहीं है। कई अन्य कंडीशंस भी हो सकती हैं जिनकी वजह से हमारे ब्लड के अंदर CKMB की वैल्यू ज़्यादा हो सकती है। जैसा कि हमने बताया कि CKMB या CPK या CK हमारी अन्य मसल्स के अंदर भी पाए जाते हैं, तो कई कंडीशंस ऐसी हो सकती हैं जिसमें उसकी वैल्यू बढ़ सकती है। अगर कोई व्यक्ति बहुत ही ज़्यादा Exercise करता है, जैसे कि एथलीट्स वगैरह, तो उनके अंदर CKMB की वैल्यू नॉर्मल वैल्यू से ज़्यादा ही हमेशा पाई जाती है। तो इन कंडीशंस में हम किसी को यह नहीं कह सकते कि उसे Acute Myocardial Infarction की कंडीशन है। इसलिए अगर किसी को हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम रहती है या अगर उसको लगता है कि Acute Myocardial Infarction की कंडीशन उसके अंदर डेवलप हो रही है, तो इस ckmb test के अलावा भी उसको कई अन्य टेस्ट भी परफॉर्म करवाने चाहिए। साथ ही उसको अन्य भी सिम्टम्स पर ध्यान देना चाहिए।
दोस्तों, ckmb test के अलावा भी हम कई अन्य टेस्ट करा सकते हैं जिससे हमें Acute Myocardial Infarction के बारे में पता चलता है, जैसे कि ट्रोपोनिन टी और ट्रोपोनिन आई। इसके बारे में हम अगली वीडियो में बताएंगे। Hopefully this video will be helpful for you. Thank you for watching.